हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको makeup kit बनाना बताऊंगी। तो ये देखो, मैंने कपड़ा रेडी कर लिया है, इसमें सिलाई लगा ली है मैंने कई और इसमें बीच में फॉर्म लगाई है। तो ये देखो, फॉर्म शीट में आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से आपको ये कपड़ा रेडी कर लेना है। अब इसकी आपको चौड़ाई और लंबाई बताएंगे। ये मैं मीडियम साइज़ की makeup kit बना रही हूँ। आप कहीं जा रहे हो, थोड़ा बहुत सामान अपना रख ले ले जाएं। तो ये देखो, इसकी चौड़ाई है बारह इंची की। अब मैं आपको इसकी लंबाई बताऊंगी। तो लंबाई है इसकी छब्बीस इंची की। अब हमें इसी में से कट करना है, तो मैं छः इंची का कट कर रही हूँ। तो ये देखो, पूरा मार्क कर दूंगी सीधा। ये देखो, मैंने सीधी लाइन खींच ली है। जो मैंने निशान लगाया है छः इंची पे, इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो ये देखो, कटिंग मैंने कर दी है और साइड से कर दिया है मैंने वो कपड़ा। तो ये देखो, अब हम साढ़े तीन इंची पे कटिंग करेंगे, इसकी भी निशान लगा देंगे सीधा बिल्कुल। तो ये मैंने सीधा निशान लगा दिया है। अब इसको भी हम कटिंग करेंगे। तो ये देखो, मैंने कटिंग कर लिया है। इसमें हम चैन डालेंगे। तो अब मैं आपको अब चैन अटैच करना बताऊंगी किस तरीके से अटैच करनी है। ये देखो, इस तरीके से रखनी है और सिलाई लगानी है सीधी। तो ये देखो, मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद इस पर ऊपर की साइड से सिलाई लगानी है। ये देखो, सिलाई मैंने लगा दी है। जो दूसरा हमने पार्ट कटिंग किया था उसको भी मैं इसी तरीके से अटैच कर दूंगी। तो ये देखो, इस तरीके से आपको इस पर भी सिलाई लगानी है। तो ये देखो, सिलाई मैंने लगा ली है। अब आपको ये इस तरीके से आप ऊपर की साइड से भी कर सकते हो और सीधे साइड से भी कर सकते हो, जैसे आपको आसानी लगे उस तरीके से आप सिलाई लगाना। तो ये देखो, दोनों साइड मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम लॉक डालेंगे। तो ये देखो, मैंने लॉक डाल लिया है। अब जो हमने छः इंची का पार्ट कटिंग किया था, अब उसको हम अटैच करेंगे। तो ये देखो, इस तरीके से अटैच करना है। ये जैसे रखा है मैंने वैसे ही रखना है और सिलाई लगा देनी है। तो ये देखो, मैंने सिलाई लगा दी है इस पर। अब इधर को फोल्ड करके ऊपर की साइड से एक सिलाई लगानी है। तो ये देखो, सिलाई मैंने लगा दी है। अब दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से फोल्ड करना है, सेम तरीके से ही। इस पर भी हम सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई मैंने लगा दी है। अब ऊपर से भी इसकी एक सिलाई लगा देंगे हम।
तो ये देखो दोनों साइड पे मैंने ये अटैच कर लिया है। अब इसका हम इस तरीके से देखो बीच का सेंटर मिलाएंगे। ये जॉइंट थे हमारे दोनों के, उन जॉइंटों को हम बराबर रखेंगे। बराबर रखे यहाँ हमें कट लगाना है। तो ये देखो मैंने कट लगा लिया है। दोनों साइड पे सेम तरीके से ही कट लगाने हैं, बीच का सेंटर निकाल के। तो देखो मैंने चारों साइड पे कट लगा लिए हैं और जो कट लगाया है मैंने कट के कट से ही मैच कर दूंगी। तो ये देखो मैंने मैच कर दिया है कट को और इस तरीके से मैच करके सीधी सिलाई लगानी है। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है दोनों साइड पे सेम तरीके से। अब हमें इसमें निशान लगाना है। मैं ढाई इंची का निशान लगा रही हूँ। ढाई बाई ढाई का एक बॉक्स बना लूँगी। तो ये देखो मैंने निशान लगा लिए हैं। ऐसे बॉक्स हमें चार बनाने हैं। तो ये देखो मैं आपको बता रही हूँ कहाँ कहाँ पे बनाना है ये बॉक्स। तीनों चारों कोनों पे बना लिए हैं मैंने, देखो आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से आपको ये निशान लगा के रेडी कर लेने हैं और फिर इनकी हम कटिंग करेंगे अब। तो ये देखो कटिंग मैंने कर ली है। अब ये मैंने एक हैंडल लिया है, इस तरीके से आप एक हैंडल बना लेना इसका। तो ये देखो अब मैं इसकी आपको लंबाई और चौड़ाई बता दे रही हूँ। दो इंची की चौड़ाई है, लंबाई बारह इंची की है इसकी। तो आपको ये अटैच कैसे करना है मैं आपको बता रही हूँ। अटैच इस तरीके से करना है। अंदर की साइड से देखो मैंने ये डाला है हैंडल, चैन वाली साइड से डाला है और आपको इस तरीके से ही देखो ऊपर की साइड से निकाल के और सिलाई लगा देनी है। जॉइंट बीच में होना चाहिए हैंडल के। तो ये देखो मैंने सिलाई लगा दी है, आपको सिलाई दिखा रही हूँ। अब आपको इस तरीके से ये पकड़ना है और सीधी सिलाई लगानी है। दोनों साइड पे हम सेम तरीके से ही सिलाई लगाएंगे। तो देखो ये सिलाई मैंने लगा ली है। अब नीचे की साइड भी हम इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे। तो ये देखो मैंने चारों साइड से सिलाई लगा ली है। अब हम इस मेकअप बॉक्स को खोल के आपको सीधा करके दिखाऊंगी। तो ये देखो हमारा मेकअप बॉक्स रेडी है, कितना प्यारा लग रहा है। आप बना के देखना, बहुत सुंदर लगेगा और मीडियम साइज का है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.